हेलो अल आफ यू, वेरी हैपी स्वर्सोती पूजा, बहुत अच्छे से मनाईए स्वर्सोती पूजा को, मैं भी अभी थोड़ा सा फ्रेश होके, इधर का घर का थोड़ा काम करते फिर निकलूंगी, और मैं अभी पी रहे हूं, रोटी, एक कप चाय पीने के बाद ही, फिर क दिखाएंगे आपको, तो चाय में फिनिश कर लेती हूं, वाकी घर का भी काम है, प्रेफरस्ट है, सब कुछ करके, इसके बाद थोड़ा सा लेडी होके, फिर निकलेंगे, स्वर्सोती पूजा जहां पे हो रहा है, हमारे सुसाइकी में, वहां पे निकलेंगे, तो बने र होने के बाद, अभी मैं हो रही हूं तयार, लगा रही हूं लिपस्टिक, और साड़ी मैंने पहन लिया है, अब निकलूंगी, जहां पे स्वर्सोती जी का पूजा हो रहा है, तो मैं पहुत चुकी हूं पंडाल में, यहीं पे होगा स्वर्सोती जी का पूजा, और काफी सारा यह लोग यहां पे जमा अल्रेडी हो चुके हैं, अभी टाइम हो रहा था, 11 बज़े का, और यहां मैं वेट कर रही हूं, पुषपांजली देने के लिए, कि कब शुरू होगा पुषपांजली, और धूप तो इतना तेज था न, सर पूरा एकदम फटा जा रहा था, बहुत तेज धूप था उस दिन, अभी हम लोग देंगे, पुषपांजली, तो हाथ पे फूल ले लिए हैं, बेटे को भी फूल दे दिये हैं, और पंडी जी अब मंत्र बोलेंगे, और हम लोग अंजली देंगे, आप सब भी हमारे साथ अंजली दीजिए स्वरसिती जी को, और यहां कुछ फोटो सेशन भी होगे और प्रशाद भी खा लिए, मैं निकल रही हूं, इवनिंग आरती के लिए, तो चलिए मैंने साथ, अभी मैं निकल रही हूं, इवनिंग आरती के लिए, तो बेलिया मैंने पर्श अपना, चल तेख, चौब अब आगो, यहां इविनिंग में भी प्रशाद बिल रहा था अलवा और पूरी बहुत ही टेस्टी था वो में शूट नहीं कर पाई और फिर मैं अपने फ्रेंड के साथ निकल गई एक रेस्टुरेंट में रात को डिनर लेने के लिए आप लोग भी एक व्यू लीजिए रेस्टुरेंट के अंदर का और हम लोग डिनर में क्या क्या लेंगे ये भी हम लोग और दे चुगे थे तो यहां हम लोगा स्टार्टर आ चुका है तो यहां हम लोगा स्टार्टर आ चुका है यहां हम लोग और दिये हैं पॉर्ख मीट विद फ्लेवर्ट राइस यह सारा में कोर्स में है और हम लोगे कॉडर दिये थे गार्लिक राइस और यह है आपका चिकेन नई स्टारी क्रीमी मश्रूम चिकेन परस्ट टाइम यहां पर मैंने पॉर्ख मीट टेस्ट किया पर्सनली मुझे अच्छा नहीं लगा मुझे अच्छा नहीं तो आज था स्वर्शतीव पूजा का नेक्स डे और हम लोग का आज मतलब बेंगॉलीज में आज हम लोग का शुष्टी पूजो भी था तो अभी मैं जो आप लोगों को सुनाओंगी उसको बिल्कुल मत मिस कीजिएगा यूकि ये उन लोगों के लिए है जो देश के बाहर में रहते हैं मतलब विदेश में रहते हैं घंटी और शंक का आवाज सुनिए ये वीडियो में जरूर लिखके बताईएगा ये शंक और घंटी का आवाज आपको अच्छा लगा की नहीं येस और नो इस प्रशाद को हम लोग बोलते हैं बेंगौली में दोधी कॉर्मा ये एक्च्वेली खोई और चूरा से ये मिक्स किया हुआ प्रशाद है तो अब जो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ वो है नौरेंदपूर रामकृष्ण मिशन ये यहाँ पर भी सुरस् तो पूरा वीडियो एंड तक देखने के बाद एक लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अंत्रास लाइफस्टाइल और पैशन तो फिर मिलेंगे मेरे एक नए वीडियो में तिल देन टाटा बाई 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 डू टेक केर अफ यरसेल्फ औ ऐसे tavु झाल सकते के वाई बाई तो फिर मिलेंगे में लश्राइब के अधलिठा डे को ए दूरा बाई ये जरूँ not झाल